ये वीडियो है बड़ी आंत की सोजिश पे। मैं ये वीडियो बनाना चाह रहा था inflamed colon पे। कुछ पॉइंट्स मैं डिस्कस करूंगा, कुछ रिकमेंडेशंस हैं जो आप कर सकते हैं। आईबीएस है या diverticulitis है, क्रॉन्स या celiac डिजीज है, ये कुछ बातें हैं जिन पे आपने फोकस करना। नंबर एक पे है और ये बड़ा ऑब्वियस है, gluten और grains से बचना। अनाज, गंदम, राई, जौ, मैदा, ये सब grains हैं, इन सब में gluten पाया जाता है। राइस आप खा सकते हैं, राइस में gluten नहीं होता, क्योंकि ये जो protein है gluten, ये बड़ी आंत की अंदर वाली लाइनिंग की, जो colon की इनर लेयर है उसकी तोड़ फोड़ करती है, इसे टीयर अपार्ट करती है। इसके साथ साथ dairy प्रोडक्ट्स को अवॉइड करें, क्योंकि बड़ी आंत में सोजिश है तो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि dairy में जो casein पाई जाती है उससे बॉडी एलर्जिक हो, और ये एलर्जी बहुत से लोगों को है। तो अगर आप dairy लेते हैं तो उससे inflammation बढ़ेगी। किसी भी ऐसी चीज को अवॉइड करना है जो inflammation बढ़ाए या एलर्जिक रिएक्शन करे बॉडी में। तीसरे नंबर पे ये कि सब्जियों को बहुत कम कर दें, क्योंकि हमें fiber इंटेक कम रखना है। इस बात को मैं वीडियो में आगे मजीद डिस्कस करूंगा कि सब्जियों को आप किस चीज से रिप्लेस करें। देखें, जब बड़ी आंत में सोजिश होती है तो बैड बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं और गुड बैक्टीरिया कम हो जाते हैं, gut microbiome ऑल्टर्ड हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि जब आप inflamed colon के साथ सब्जियां खाते हैं और जो fiber बॉडी में जाता है वो इन बैक्टीरिया की खुराक बनता है, जिसकी वजह से bloating होती है। सब्जियों की मिकदार कम कर दें और तब तक कम रखें जब तक ये इरिटेशन खत्म नहीं हो जाती, सिम्टम्स कम नहीं हो जाती। एक हेल्दी इंडिविजुअल बहुत सी सब्जियां हेल्दी गट के साथ, नॉर्मल microbiome के साथ इजीली हैंडल कर लेता है। और ऐसा भी बहुत से केसेस में देखा गया कि जिन लोगों में inflammation थी और उन्होंने सब्जियों को बिल्कुल कट ऑफ कर दिया और वो carnivore diet पे गए, गोश्त की मिकदार डाइट में ज्यादा रखी, तो इनकी inflammation खत्म हो गई। लेकिन ये तभी रिकमेंडेड है अगर आप protein अच्छे से डाइजेस्ट कर पा रहे हैं। इंडिविजुअली केसेस वेरी करते हैं, क्योंकि अगर कोई protein डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा तो पहले इसे फिक्स करना, enough stomach acid buildup करना ताकि protein सही से डाइजेस्ट हो सके। और कुछ केसेस ऐसे भी सामने आए कि जो लोग inflamed colon की वजह से ऑटो इम्यून डिजीज का शिकार हो चुके थे, बॉडी अपने ही सेल्स पे अटैक कर रही थी, तो जब उन्हें carnivore diet दी गई तो वो कुछ ही महीनों में ठीक हो गए। बॉडी जब हील हो जाए तब आप vegetables ऐड कर सकते हैं। इसके साथ साथ vegetable ऑयल को अवॉइड करना बहुत जरूरी है। vegetable ऑयल का लफ्जी मतलब तो सब्जियों का तेल है, लेकिन असल में ये grains ऑयल या सीड ऑयल होता है और ये ऑयल ओमेगा सिक्स से भरपूर होता है, inflammation को बढ़ाता है, ओमेगा थ्री को बॉडी में कम करता है, ओमेगा थ्री inflammation को कम करता है और ओमेगा सिक्स inflammation को बढ़ाता है। vegetable ऑयल में soya oil, corn oil, cotton seed oil, canola oil, low quality olive oil, ये सारे ऑयल्स मसला करते हैं। Inflamed colon को मजीद डैमेज करते हैं, विटामिन सी को बॉडी में से डिप्लीट करते हैं, विटामिन सी की बॉडी में कमी हो जाती है और जब बॉडी में कोई भी एंटीऑक्सीडेंट नहीं बचता तो inflammation बढ़ती है। पांचवें नंबर पे chlorophyll. जिस तरह ह्यूमन बॉडी में ब्लड होता है, इसी तरह पौधों में chlorophyll होता है। Chlorophyll ना सिर्फ colon की इनसाइड लाइनिंग को हील करने में मदद करता है, इसे रिपेयर करता है, बल्कि throughout the body membrane healing में मदद करता है। लेकिन चूंकि यहाँ chlorophyll सब्ज पत्तों वाली सब्जियों से नहीं ले पा रहे, तो आप कॉन्सेंट्रेटेड chlorophyll सप्लीमेंट जरूर लें, जैसा कि wheatgrass powder, इसमें chlorophyll तो होता है लेकिन fiber नहीं होता या बहुत मिनिमल होता है और ये बेहतरीन काम करता है। Chlorophyll इंटेस्टाइनल लाइनिंग को हील करता है। पानी में घोल के सुबह खाली पेट और पूरे दिन में दो से तीन बार आप ले सकते हैं।
नंबर छह पे है प्योरीफाइड बाइल सॉल्ट्स। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि लिवर प्राइमरी बाइल सॉल्ट्स बनाता है और microbes फ्रेंडली जरासीम सेकेंडरी बाइल सॉल्ट्स बनाते हैं। चूंकि colon inflammation में microbiome अल्टर्ड होने की वजह से बाइल सॉल्ट्स की रिसाइकलिंग रुक जाती है और बाइल सॉल्ट्स की डेफिशिएंसी हो जाती है। बाइल सॉल्ट्स टाइटनिंग एजेंट के तौर पे काम करते हैं और colon जंक्शंस को अपनी असली हालत में इंटैक्ट रखते हैं, लीकी गट से बचाते हैं। इसके साथ साथ बाइल सॉल्ट्स बैलेंस लाते हैं gut microbiome में और उन लोगों के लिए जरूरी है जिन्हें inflamed colon का मसला या हमेशा कॉन्स्टिपेशन रहती है, कब्ज रहती है। ये लिवर, गॉल ब्लैडर और इंटेस्टाइन्स में एंजाइम्स का फ्लो रुकने नहीं देते, चीजों को फ्लो में रखते हैं। नंबर सात पे फास्टिंग, दिन में एक बार खाना खाना और ज्यादा वक्त भूखे रहना। अगर आप बहुत ज्यादा पतले हैं और colon inflammation का शिकार हैं और वेट लॉस मजीद नहीं करना चाहते तो ठीक है, आप इंटरमिटेंट फास्टिंग रेगुलर बेसिस पे ना करें। जो ईटिंग विंडो है जिसमें आप खाते हैं उसमें न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स को पूरा रखें, हेल्दी ईटिंग करें। फास्टिंग बेशक आप पीरियोडिकली करें लेकिन करें जरूर। जिस दिन फास्टिंग करें उस दिन दो मील, आइडियली एक मील लें। मौका मिले तो प्रोलॉन्ग फास्टिंग भी करें क्योंकि फास्टिंग colon के स्टेम सेल्स को स्टिमुलेट करती है, इंटेस्टाइनल लाइनिंग को हील करने में मदद करती है। इसके उलट अगर आप करते हैं तो वो है फ्रीक्वेंट ईटिंग, हर वक्त कुछ खाते रहना या स्नैक्स खाना, तो जो पहले ही इन्फ्लेम्ड है colon वो ज्यादा वर्स हो जाएगी। फास्टिंग की दो tips है मेरी, अगर आप दो मील्स ले रहे हैं दिन भर में तो जो पहला मील है उसमें protein और फैट लें और जो दूसरा मील है उसमें vegetables और सैलड को शामिल करें। बहुत से लोगों को ये प्लान सूट करता है क्योंकि जब आप सारी चीजों को एक ही मील में मिला देते हैं तो digestive system overload हो जाता है, digestion स्लो डाउन हो जाती है। तो आप इसे जरूर ट्राई करें और अगर पूरे दिन में सिर्फ एक मील ले रहे हैं तो उसमें protein और फैट को पहले लें, एक से दो घंटे वेट करें और अपनी vegetables या सैलड को कुछ देर रुक के लें। मेरी हर वीडियो में फास्टिंग का जिक्र होता है, अगर ये प्लान आपको सूट नहीं करता तो दूसरी वीडियोस में और प्लान्स भी मौजूद हैं। ये है मेरी रिकमेंडेशंस। अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।